दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। गांधार ऑयल रिफाइनरी, इसके बारे में हम दूसरी बार जानकारी दे रहे हैं। जब इसका आईपीओ आया था या लिस्टिंग हुई तो उसके पश्चात हमने वीडियो बनाया था। अभी देखा जाए बहुत सारी कंपनियां ऐसी होती हैं जो लिस्टिंग तक तो उनके फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे रहते हैं, लेकिन लिस्टिंग के पश्चात असलियत उनके सामने आ जाती है। लेकिन कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जो कंसिस्टेंट अच्छे रिजल्ट्स पेश करती हैं। उन्हीं में से एक है गांधार ऑयल रिफाइनरी। इनके दिसंबर के नतीजे आ चुके हैं, जबकि कंपनी की जो लिस्टिंग हुई थी वो थी 30 नवंबर 2023 को। तो यानी कि न्यूली लिस्टेड कंपनी है। तो एक नज़र डालेंगे कि व्यवसाय क्या करती है और किस प्रकार के पास्ट के कुछ फाइनेंशियल्स हैं और बाकी की चीज़ें बेसिक मैं आपको बता देता हूँ कि वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो अभी बहुत ज़्यादा आकर्षक है। आकर्षक इन द सेंस कि दो बातें आप समझ के रखिए कि कोई भी कंपनी हो, चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, business model अगर आप देख रहे हैं कि उनके क्लाइंट्स कौन-कौन से हैं, उसके पश्चात अगर वो रेगुलर अर्निंग कर रही है और वैल्यूएशन वाइज वो सस्ती है, तो आपको एक लॉन्ग टर्म में कभी भी नुकसान नहीं देगी, भले ही वो ज़्यादा ना चले, लेकिन समय ज़रूर आता है जब वो एक समय के बाद बहुत तेज़ी दिखाता है। तो वही समय होता है जब हम किसी कंपनी को धीरे-धीरे करके एक्युमुलेट करते रहें, ये जानते हुए कि भैया अब इस क्वार्टर के नतीजे अच्छे आ गए हैं, अभी भी स्टॉक प्राइस थोड़ा सा बढ़ा है, चलो थोड़े से और शेयर ले लेते हैं, फिर कुछ अच्छे रिजल्ट्स आ गए। तो अगर कोई ऐसे कर रहा है तो वैसी कंपनियों को चयन करना चाहिए। हम गांधार ऑयल के बारे में नहीं कर रहे हैं, कॉमन भी आपको बात बता रहे हैं। बेसिक चीज़ें कुछ देखें, जो इसका आईपीओ प्राइस आया था 169 का, यानी एक सौ सत्तर रुपये आप समझ लें। उसके पश्चात लिस्टिंग हुई, लिस्टिंग के बाद जो इसने हाई बनाया 344 का, यानी कि लोगों को काफ़ी अच्छा खासा फायदा हुआ। आज की डेट में देखते हैं तो गिर के 263 के प्राइस पे जो है ट्रेड हो रहा है। 16 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, प्राइस टू बुक वैल्यू 2.30 का और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। हालांकि जब से लिस्ट हुआ है तब से तो यहाँ पे 13% के आसपास का नुकसान हो रहा है, अगर लिस्टिंग के पश्चात किसी ने लिया है, लेकिन आईपीओ प्राइस वालों को फायदा हो रहा है। मार्केट कैप देखते हैं तो ये बहुत छोटी है, अगर देखें 2600 करोड़ के आसपास है, दो की फेस वैल्यू है। अभी ये नवंबर में लिस्ट हुई थी 2023 में। आरओई इसका निकल के आ रहा है 30%, आरओसी है इसका 37%। तो ये रही कुछ बेसिक जानकारियां। सबसे पहले हम क्वार्टरली नतीजों पे आ जाते हैं, फिर हम वेबसाइट पे इनके चलेंगे क्या प्रोडक्ट बनाती है। देखिए दिसंबर और सितंबर के मध्य में 1001 करोड़ से बढ़ के हो गई है 1100 करोड़ से ज़्यादा की सेल्स। और अगर पिछले वर्ष का क्वार्टर देखते हैं यानी दिसंबर 2022 में, तो यहाँ पे 1098 करोड़ का था, तो उससे ही बढ़ के आया है। इसी प्रकार से अगर हम ओपीएम देखते हैं तो 8% है, जो कि फ्लैट ही है कई क्वार्टर से। और नेट प्रॉफिट देखते हैं तो बढ़ के आया है पिछले क्वार्टर से और पिछले वर्ष क्वार्टर से भी बढ़ के आया है। तो बहुत बुरी तरीके तो जंप नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन चूंकि ये कंपनी ऐसी है, अगर आप देखेंगे जो इनका रॉ मटेरियल है वो कहीं ना कहीं क्रूड ऑयल भी है, तो जब भी वहाँ पे प्राइस पे फ्लक्चुएशन होता है तो समझिए कि ये ट्रबल में आ जाते हैं। तो कॉस्टिंग जब महंगी पड़ेगी तो जाहिर सी बात है कि मार्जिन में भी इनके प्रेशर आएगा। इसी प्रकार से अगर हम साल दर साल देखते हैं तो सेल्स कंटिन्यूअस बढ़ती हुई नजर आ रही है। जो ग्रोथ निकल के आ रहा है 3 वर्षों की कंपाउंडेड 18% है। प्रॉफिट ग्रोथ हालांकि अच्छी दिखाई दे रही है 3 वर्षों की 168% है, तो बढ़िया मुनाफा निकल के आता रहा है अगर पिछले 3 वित्त वर्षों के देखें तो। ये रहा कैश फ्लो। कैश फ्लो इनका पॉजिटिव है 2023 के वित्त वर्ष तक, बाकी कंपनी खर्च कर रही है। और जो प्रमोटर्स हैं उनके पास है 64.63%, एफ आई आईज हैं 2.53%। मेनली जो बड़े प्लेयर हो सकते हैं यही हो सकते हैं। अगर ये इनकी वापसी होती है, जब भी ये एक बड़ी तादाद में आए, तो इस कंपनी को भी फ़ायदा हो सकता है। और जो आप डी आई आईज देख रहे हैं वो भी 10.72% से घट के रह गए हैं 6.61%। तो उस समय आईपीओ के समय वाले भी लोग निकले हैं, बाकी रिटेल लोगों ने संभाला हुआ है, 26.24% है और बड़ी तादाद है, शेयर होल्डर्स की संख्या काफ़ी है। ये तो रही कुछ बेसिक चीज़ें गांधार ऑयल रिफाइनरी की, लेकिन बिजनेस को समझना ज़रूरी है कि किस प्रकार का व्यवसाय है। बिजनेस में जो कॉस्मेटिक्स के प्रोडक्ट्स हो गए और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हो गए, तो यहाँ पे इन्होंने कह रखा है कि ये जो वाइट ऑयल बनाते हैं, इनकी जो रिफाइनरी है Gandhar oil refinery limited is a known name in the world of specialty oils. Our company is a leading manufacturer of white oils by revenue with a growing focus on the consumer and healthcare and industries. We have a diversified customer base that comprised 3,558 customers during the fiscal 2023. We produce a broad variety of specialty oils and lubricants such as white oils, waxes, jellies, automotive oils, industrial oils, transformer oils and rubber processing oils. Our products are sold under our flagship brand Divyol. Our company has 3 decades of experience in the specialty oil industry. We have increased the scale of our operations over the years while increasing efficiency of reducing costs. Our company started with the Taloja plant in 1994, subsequently set up the Silvassa plant in 2000 and set up Texol, which has become our subsidiary with effect from 30 2022 with a partner in 2017.
To expand into UAE, our business model affords us to flexibility to grow, manage our operations. Products में अगर हम देख लेते हैं तो एक लंबी लिस्ट है, चाहे इंडस्ट्रियल ऑयल मैन्युफैक्चरिंग में हो, चाहे ऑटोमोटिव ऑयल में हो, चाहे mineral oil and petroleum jelly हो या रबर प्रोसेसिंग ऑयल हो। यानी कि इन प्रोडक्ट्स के चाहे एफएमसीजी की industry हो, चाहे फिर रबड़ बनाने वाली कंपनियां हो, चाहे ऑटोमोटिव वाली कंपनियां हो, उनकी तरफ से यहाँ से डिमांड रहेगा। अब ऐसे में बहुत ही धैर्यपूर्वक सोचना पड़ेगा। अगर कोई हम न्यूली लिस्टेड कंपनी के साथ जाते हैं, है तो पुरानी कंपनी, लेकिन किस प्रकार से मार्केट तवज्जो देगा, मतलब भाव देगा, इसको देगा या नहीं देगा, वो सारी चीज़ों को ध्यान रखना पड़ता है। तो एक तरीके से ये भी हो जाता है कि हम अगर कोई कंपनी चुनने जा रहे हैं कि वैल्यूएशन वाइज सही है, business model भी अच्छा लग रहा है, भले जो पूरा सेंटीमेंट मार्केट का बिगड़ा हुआ है कुछ महीनों से, अगर देखा जाए लिस्टिंग गेन भी दिया, लेकिन लिस्टिंग गेन के बाद फिर ये भाग नहीं पाई। तो अगर जिन जिन को ये लगता है तो वो भी अपनी स्टडी बाकायदे करें इनके प्रोडक्ट्स को लेके, इसके भविष्य को लेके, इस प्रकार से अपनी कैपेसिटी बढ़ा भी रहे हैं, कुछ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स भी लगा रहे हैं, तो क्या उसका भविष्य में उसको इनको फ़ायदा मिलेगा? अगर इनको फ़ायदा मिलता है, स्टॉक होल्डर्स को भी काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है। तो ऐसी कंपनियों को चिन्हित करना एक तरीके से बहुत परिश्रम का काम है कि हो सकता है कि चीज़ें आपके फेवर में हो जाएं, हो सकता है कि एक लंबा समय लग जाए और उस लंबे समय में आपको ये लग जाए कि सब कुछ ठीक था कंपनी का, फिर भी क्यों नहीं चल रही है, या फिर सारे सेक्टर्स में तेज़ी आने के बावजूद भी ये कंपनी ना चले, तो फिर आपको ऐसा लगेगा, हो सकता है बोर होके आप बेच दें और जैसे ही बेचें उसी के कुछ दिनों के बाद ये भागना शुरू करे और फिर आपको वहाँ पे लगता है कि अरे मैंने क्यों बेचा। ऐसा होता है जनरली, हम जब भी कोई स्टॉक लेते हैं, कोई भी कितनी अच्छी कंपनी हो, जैसे ही बेचेंगे वो भागना शुरू कर देती है और जैसे ही कोई अच्छी कंपनी लेते हैं तो वो गिरना शुरू हो जाती है। तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान देना होगा। फिलहाल नतीजे अच्छे रहे और आगे भी इसी तरीके के फाइनेंशियल यदि आते रहे तो ज़रूर आज नहीं तो कल स्टॉक प्राइस को भागना पड़ेगा। बहुत छोटी मार्केट कैप की कंपनी है, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। Thank you for watching this video friends.